Jai Hind, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आप अपनी स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख पा रहे हैं। यह आर्टिकल सोशल मीडिया के जरिए जरूर आपके पास में भी पहुंचा होगा, लेकिन इसमें जो बातें लिखी हुई है उनके ऊपर आपने गौर नहीं किया होगा। इस आर्टिकल में हर एक वो झूठ बात लिखी हुई है OROP के ऊपर जो कि जंतर मंतर पर बैठे HCO, JCOs, NCOs और OR के मनोबल को दबा सकती है। ऑफिसर्स एंड JCOs के बीच में दरार क्यों? Understanding rift between JCOs and officers over one rank one pension. Colonel Charanjit Singh Khaira, retired army officer, 15 मार्च 2023 को द एक्सप्रेस इंडिया न्यूज में understanding rift between JCOs and officers over one rank one pension इस नाम के टाइटल पर एक इन्होंने लेख छापा। सबसे पहले तो इस लेख के टाइटल को देखकर ही यही समझ में आता है कि ये JCOs एंड OR को अलग करने की साजिश है या अलग-अलग करने के लिए ही इस लेख को पब्लिश किया गया है। दरार JCOs एंड ऑफिसर्स के बीच नहीं, दरार है HCOs, JCOs, NCOs, OR and officers के बीच। इस लेख में इन रिटायर्ड ऑफिसर का कहना है कि कुछ JCOs जंतर मंतर पर धरना इस बात को लेकर दे रहे हैं कि वन रैंक वन पेंशन में इनके लाभ को ऑफिसर्स ने हड़प लिया। इसके बाद इन्होंने बिंदुवार हर एक मुद्दे पर अपने विचार रखे जो कि 90% गलत विचार और तथ्य हैं। तो इनके द्वारा जो मुख्य पॉइंट्स इस आर्टिकल में छापे गए हैं वो इस प्रकार है। पहला, fixation of pension in one rank one pension. इस बिंदु में इनका कहना है कि जो भी वन रैंक वन पेंशन में पेंशन फिक्स हुई है वो बिल्कुल सही है। JCOs की कोई पेंशन कम नहीं हुई है, इनको दो दो बार पेंशन रिवीजन का लाभ पहले से ही मिल चुका है। दूसरा point, demand for equal MSP.
इनका कहना है कि JCOs एंड OR को ऑफिसर्स के बराबर एमएसपी क्यों दिया जाए, जब छठे और सातवें सेंट्रल पे कमीशन की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि जितनी बड़ी रैंक होगी उतना ही एमएसपी ज़्यादा मिलेगा, तो JCOs ये मांग क्यों कर रहे हैं। तीसरा point, demand of same disability element for all. Again अपनी बात को इन्होंने रिपीट किया कि जब सीपीसी की रिपोर्ट में अलग-अलग रैंक के लिए अलग-अलग डिसेबिलिटी पेंशन का वेटेज दिया हुआ है, तो ये समान डिसेबिलिटी पेंशन की मांग क्यों। और चौथा point, same benefits irrespective of rank. तो इन चार पॉइंटों के इर्द गिर्द ही इनका पूरा लेख छपा हुआ है। हालाँकि लेख में लिखी हुई हर एक बात को पढ़ के यहाँ पे हम सुनेंगे तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। तो इनकी लेख में जो कर्नल चरणजीत सिंह खैरा साहब ने लिखा है, इस लेख में लिखे गए हर एक पॉइंट का जवाब voice of ex-serviceman society के vice president and head of legal cell, साथ ही air veteran sergeant Rajiv Bahl ji ने अपने एक वीडियो के जरिए दे दिए हैं। तो आज इस वीडियो में हम उन सभी स्पष्टीकरण और जवाबों को समझेंगे जो कर्नल साहब द्वारा झूठे तथ्य अपने लेख में छापे हैं। इसके बाद पूरा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा और जो भी भ्रम JCOs एंड OR के बीच में पैदा किया गया है वो दूर हो जाएगा। तो सभी व्यूअर्स को मेरा कहना है कि आप इस लेख को या इस लेख के ऊपर बने वीडियोज को देख के अपने मन में जो भी भ्रम लेके चल रहे हैं उसको दूर करने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लें। सभी प्रकार के डाउट्स आपके दिमाग से निकल जाएँगे और जो राजीव बहल जी ने बिंदुवार क्लियर कट जो जवाब दिए हैं वो 100% फैक्ट के आधारित है। उन्होंने पे कमीशंस की रिपोर्ट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लेटर्स के साथ में हर एक झूठे आरोप का जवाब दिया है। तो आइए ज्यादा देरी ना करते हुए हम वीडियो में सभी झूठे तथ्यों और उनके अगेंस्ट जो फैक्ट फाइंडिंग्स हुई है उनको जान लेते हैं।
पहली बात तो उन्होंने लिखा कि JCOs who are not benefited by OROP2 are agitating at Jantar Mantar, leveling all kinds of allegations that officers are cornered all the benefits of OROP2. There is a need to understand how far this allegation is correct.
पहले तो हम इनको बता दें, केवल जेसीओ ही नहीं धरने पे बैठे थे 12 मार्च को। Voice of ex serviceman society के नेतृत्व में करीब करीब सौ ऑर्गेनाइजेशन वहाँ धरने पे बैठी थी और हजारों लोग थे। और जो 12 मार्च को हम बैठे थे वो केवल जेसीओ नहीं थे, ओआरस भी थे, जवान भी थे और मैं भी एक एनसीओ हूँ, सीनियर एनसीओ रिटायर्ड हूँ। उसके बाद यहाँ पर ये एक चीज लिखते हैं कि अगर आपको कोई शंका हो तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के नाम दिए हैं, उनसे आप कांटेक्ट करें। क्या क्या आईईएसएल, आईईएसएम और टी सेवा। और मैं बता दूं ये तीनों की तीनों ऑर्गेनाइजेशंस ऑफिसर्स लेड करते हैं मतलब, और ये खुद को बताते हैं president cum general secretary of all India ex serviceman Sanjha Morcha. अब ये जो सांझा मोर्चा में जेसीओ और ओआर बैठे हैं उनको तो शर्म से डूब मरना चाहिए कि तुम्हारा प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी ऐसी बात करता है, फैक्ट्स नहीं बताता, झूठ बोलता है, डूब मरना चाहिए सारों के सारे जितने जेसीओ एनसीओ ओआर इस सांझा मोर्चा के अंदर। मैं उनसे दरखास्त करूँगा आज ही अपनी सदस्यता छोड़ दो और यहाँ इलेक्शन करवा करके इसको प्रेसिडेंट से हटा दो, इसको अकल आ जाएगी। अब इन्होंने बहुत सारी बातें बताई हैं कि जी पेंशन OROP की क्या है, कैसे बनी, एवरेज और मिनिमम मैक्सिमम का एवरेज, उसके कारण ये हुआ, 2014 में किसकी पेंशन ज्यादा थी, किसकी पेंशन कम थी। मेरा एक सिंपल सा सवाल कि भाई जो फार्मूला आपका था वही फार्मूला जेसीओ के भी था, OROP वन के अंदर भी। तो OROP वन में या उस उसके बाद या उससे पहले और बाद में ऑफिसर्स की पेंशन कैसे बढ़ रही है और जेसीएस ओआर की क्यों नहीं बढ़ रही, बस इसका एक जवाब दे दो। सेम फार्मूला है, तुम कह रहे हो कि उसकी बेसिक ऐसे थी वैसे थी, ये सब गलत, एवरीथिंग सब झूठ लिखा हुआ है। अब मैं बताता हूं कि एक्चुअल में कारण क्या थे, कि ऐसे क्या कारण, मैंने पहले भी इसके ऊपर वीडियो बनाई है जो इन्होंने नहीं बताए। मैं सारे के सारे इनके पॉइंट्स कवर कर देता हूं। एक तो इन्होंने बोला कि 2006 से 2013 के बीच में officers did not get any hike from Jan 2006 to 2013, और जबकि JCOs की पेंशन 2009 में और 2000, 2012 में बढ़ी थी। गलत, JCOs की पेंशन सिर्फ 2009 में बढ़ी थी, JCOs की पेंशन 2012 में नहीं पड़ी बढ़ी। सर्कुलर 501 उठा करके देख लो, अगर किसी भी एक भी जेसीओ की पेंशन बढ़ी है तो मेरे को बता दो। ये इन्होंने सरेआम झूठ बोला। हाँ, उसी 501 की बजाय 500 नंबर सर्कुलर था जिसमें मैं अभी आपको दिखा रहा हूं, ये, ये देखिए। सो ये रहा 500 नंबर सर्कुलर। ये 500 नंबर सर्कुलर देख रहे हैं, 17 जनवरी 2013 को इशू हुआ, 24 सितंबर 2012 से लागू था। इसके अंदर कमीशन अफसर्स की पेंशन बढ़ी है, ठीक है। ये देखिए, ये रही सिक्स्थ पे कमीशन के हिसाब से कितनी पेंशन थी, दो हज़ार आठ, ग्यारह, ग्यारह नवंबर 2008 का लेटर, इसमें जितनी पेंशन थी यहाँ देख रहे हो, और यहाँ देखो ये पेंशन बढ़ी। इसने झूठ बोला कि इनकी पेंशन नहीं बढ़ी, जबकि इनकी पेंशन बढ़ी थी। JCOs की पेंशन सर्कुलर नंबर 501 में नहीं बढ़ी, जो इन्होंने झूठ बोला। अब आगे सारी चीजें बताऊंगा। एक अब इन्होंने एक और चीज बोली कि वापिस आ जाते हैं इधर, ठीक है, ये, ये झूठ हो गया, ये भी झूठ हो गया। अब कहते हैं कि जी फिटमेंट फैक्टर जो है ऑफिसर्स और JCOs का 2.57 और ऑफिसर्स का 2.81 नहीं था, इनकी बात जायज है, ये इन्होंने बिल्कुल सही लिखी। फिटमेंट फैक्टर सभी का 2.57 था, हालांकि ऑफिसर्स का टेबल बनाने का फार्मूला डिफरेंट था, JCOs का भी डिफरेंट था ओआर से, और ऑनरेरी कमीशन ऑफिसर्स का भी डिफरेंट था। मैं इस बात से सहमत हूं, मैं इसको कुछ नहीं कहूंगा। जो इन्होंने सही लिखी है सही लिखी है, जो गलत लिखी है उसको तो हम जरूर कंडेम करेंगे। अब <clears throat> उसके बाद बात आती है, ये बंदा बोलता है कि जी ए, डिमांड ऑफ इक्वल एमएसपी और demand of same disability element. पहले मैं डिसेबिलिटी कवर करूंगा, फिर मैं एमएसपी कवर करूंगा। अब डिसेबिलिटी में ये कहते हैं कि जो, जो सेंट्रल पे कमीशन ने कहा वो हुआ है, इसमें हम क्या कर सकते हैं। The disability element is fixed by the Ministry of Defence, it is fixed on the recommendation of the seventh pay commission, Central Pay Commission. अब आ जाए सेंट्रल पे कमीशन ने क्या कहा उसके ऊपर आ जाते हैं। पहले तो ये देखिए सेंट्रल पे कमीशन ने क्या कहा। सेंट्रल पे कमीशन ने कहा, ये रहा, ठीक है जी, सेंट्रल पे कमीशन, ये रिपोर्ट ऑफ सेवन सीपीसी है जी। इसका पैरा नंबर देखना हो तो 10.2.55 पढ़ ले। इसके अंदर उन्होंने कहा कि जो ऑफिसर्स हैं उनको सत्ताईस हजार रुपया मिलेगा, जो JCO है उनको सत्रह हजार और जो हवलदार से नीचे उनको बारह हजार। और सेवंथ पे कमीशन में अफसरों ने लड़ करके अपनी डिसेबिलिटी पेंशन फिर से थर्टी परसेंट करवा ली और उससे ये जो ओआरस है इनकी पेंशन कम होगी। अगर कहें तो मेरे पास सारी की सारी नोट शीट्स पड़ी हैं और इसके ऊपर सर्कुलर बाद में आया। इन्होंने ये झूठ बोला। इन्होंने क्या झूठ बोला कि पे कमीशन के पे कमीशन ने तो जो रिकमेंड किया था वो तो हुआ ही नहीं, तुम लोगों ने अंदर जा करके अपना सब अपने काम अपनी बातें मनवा ली, जेसीओ ओवर की कोई बात नहीं मनवाई। हमारी रिफ्ट इस बात के ऊपर आपके साथ, क्योंकि आप हमारे रहनुमा बनते हो, रहनुमा बन करके आगे जब जाकर के एमओडी में बात करते हो, अपनी बातें मनवा लेते हो, हमारे मुद्दे छोड़ देते हो। रिफ्ट इस बात के ऊपर है। अब बात आ जाए कि ये डिसेबिलिटी में क्या-क्या धंधा करते हैं। ये राजी, ये मैं नहीं कह रहा, सेवंथ पे कमीशन की रिपोर्ट कह रही जिसका ये हवाला दे रहे हैं। ये कह रहे हैं कि सुपरनेटेड डिसेबिलिटी ऑफिसर्स 2006 के अंदर 13% थे, 2013-14 के अंदर बढ़ करके 19.8% हो गए। क्यों? क्योंकि जो डिसेबिलिटी है वो परसेंटेज से लिंक हो गई। पहले कम होती थी, फिर इनकी ज्यादा होगी तो सारे के सारे अफसर सेटिंग करके डिसेबिलिटी लेकर आते हैं। अब इनएबिलिटी इनवैलिड आउट ऑफिसर्स पहले 0.67 थे, अब 1.06, कोई ज्यादा बढ़ोतरी नहीं है, क्योंकि इनवैलिड मतलब आप कंडम हो गए, आप you are cat E cat D और कुछ रीजंस करके आप नौकरी नहीं कर सकते, ऐसा पाया गया तो आपको नौकरी से जबरदस्ती निकाला जाएगा। अब बात आती है JCOR की। JCOR 2007-8 में जो सुपरनेटेड हो रहे थे वो 18.9% थे, आज 13-14 में ये 7.2% पे रह गए। Means JCOs are more fit than officers. सुन ले आगे, इनवैलिड आउट JCOs पहले 1% थे, अब 4%। क्यों? क्योंकि JCOs and OR fighting troop है, वो लड़ाई लड़ते हैं, जब लड़ाई लड़ते हैं तो उनको डिसेबिलिटी होने के चांसेस ज्यादा होते हैं और ज्यादा हो रहे, इसलिए उनकी इनवैलिड आउट परसेंटेज बढ़ रही है। ये मैं नहीं कह रहा, ये सेवंथ पे कमीशन की रिपोर्ट कह रही है। अब ये देखो, serving officers retiring with disability across ranks, lieutenant colonel and equivalent 2006 के अंदर 8 थे, 8% थे, 2013 में 20% हो गए। कर्नल 3% थे और 21% हो गए। ब्रिगेडियर दो, 2.7% थे, 17.6% हो गए। Major general and lieutenant general, ये पहले जीरो होता था डिसेबिलिटी, अब 16% और 14%, साढ़े सोलह और साढ़े चौदह। रीजन क्योंकि डिसेबिलिटी पेंशन बहुत मोटी हो गई है और प्लस डिसेबिलिटी पेंशन होने से आपकी पेंशन टैक्स फ्री हो जाती है। तो ये दो तरफ से मजे कर रहे हैं। हम तो सरकार से चाहेंगे कि इसके ऊपर सीबीआई इंक्वायरी बैठाओ और ये डिसेबिलिटी होकर के आप कैसे रहे इसके पता करो कारण, और जितने लोग गलत डिसेबिलिटी लेके आए उन सबकी, उन सबके ऊपर चार्जेस लगा करके जेल में डालो और उनकी पेंशन बंद करो, क्योंकि उन्हें, उन्होंने फाइनेंशियल फ्रॉड किया है। मैं तो ये भी मांग करूंगा। ये, ये, ये सारे के सारे डाटा मैं नहीं कह रहा, ये सेवंथ पे कमीशन कह रहा है, मैं कुछ नहीं कह रहा। लेकिन मैं सरकार से मांग करूंगा कि इसकी जांच होनी चाहिए, इसकी जांच होनी चाहिए सीबीआई से, और सच दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। अब डिसेबिलिटी के बाद आ जाता हूं मैं एमएसपी के ऊपर, ठीक है जी। अब एमएसपी के ऊपर ये, ये कौन सा सर, हाँ हाँ ये सर्कुलर 568 में भी इनकी पेंशन बढ़ी, और ये कब से बढ़ी? जनवरी 2006 से। ये सब झूठ बोलते हैं। 568 में ये देख लीजिए, आ गया जी, ये लीजिए, हाँ ये देखिए, ये ये, ये रहा, ये पढ़ लीजिए क्या रैंक है। Lieutenant colonel, captain, major, all, इनकी पेंशन बढ़ी। ये लो, कैसे कह रहा है कि हमारी 2006 के बाद बढ़ी नहीं, झूठ बोलता है। हाँ। अब आ जाए JCOs/OR के साथ धोखा कैसे करते हैं। JCOs/OR के साथ धोखा किया, ये देखो ग्रुप एक्स कहते जी आर्मी में क्लास टेंथ जाते हैं, जबकि सारे के सारे क्लास ट्वेल्थ जाते हैं। वाई ग्रुप में कहते जी आठवीं पास, अरे भैया जेड ग्रुप के होते थे, वो तो बंद भी हो चुका, ठीक है ना। और उन जबकि एयरफोर्स के अंदर और नेवी के अंदर सारे के सारे वाई ग्रुप वाले क्लास ट्वेल्थ वाले हैं। अब पे कमीशन को क्या लगा कि जो ट्वेल्थ पास, अच्छा ये फलां ट्रेड ट्वेल्थ पास, अच्छा ये तो एक्स ग्रुप में आता है, उसके कारण हमारा पे मैट्रिक्स लेवल कम हो गया। जब पे मैट्रिक्स लेवल कम हो गया तो हमारी सैलरी कम बढ़ रही है, सैलरी कम बढ़ रही है तो पेंशन भी कम होगी। उसके बाद हमारी जो पेंशन होती थी up to fifth pay commission, वो हाईएस्ट पे स्केल पे होती थी। हाईएस्ट पे स्केल पे होने के कारण हमें जब अर्ली रिटायरमेंट के कारण जब हम जल्दी रिटायर होते थे 35 टू 40 इयर्स और 50 लेस देन 50 इयर्स, तो नोशनल इंक्रीमेंट्स मिलती थी, रैंक वेटेज मिलती थी। ये दो एलिमेंट थे जिसके कारण JCOs/OR को एक्स्ट्रा पेंशन मिलती थी। वो दोनों के दोनों सिक्स पे कमीशन में हट गए। ये इस बंदे ने बताया नहीं, क्योंकि ये बताएगा नहीं, क्योंकि यहाँ मार्क आएगा ना, इसको पता है झूठ बोल रहा है, लेकिन फिर भी झूठ बोलेगा, जानबूझ के बोलेगा। ये, ये इसके कारण हमारी वो कम हुई। अब बात आती है कि इन्होंने सिक्स पे कमीशन में क्या किया। सिक्स पे कमीशन में ये सबसे पहले तो जो ब्रिगेडियर था, लेफ्टिनेंट कर्नल और ब्रिगेडियर, ये दोनों के दोनों पे बैंड थ्री में आते थे। इन्होंने सरकार से कहा कि इनको पे बैंड फोर में ले जाओ, और साथ में जो मेजर लेफ्टिनेंट जनरल और मेजर जनरल थे उनमें पेंशन पर्पस के लिए एमएसपी ऐड कर दो, ठीक है, और JCOs को 75%, 70% पेंशन दो अपने लास्ट बेसिक पे ड्रॉन का। जब अंदर गए टेबल पे तो अपनी दोनों बातें मंगवा ली और JCOs की और ओआरस की बात छोड़ दी। इस तरह से इन्होंने हमसे धोखा किया, इसलिए हम इनके अगेंस्ट हैं। अब फिर सिक्स पे कमीशन में आगे क्या किया, फिर पहले कर्नल एंड ब्रिगेडियर को लेके गए, फिर कहते हैं ये लेफ्टिनेंट कर्नल को भी पे बैंड फोर में ले जाओ, फिर उसको भी पे बैंड फोर में ले गए।
ठीक है, उसके बाद क्या कहते हैं, ये दु-, दुनिया की हिस्ट्री में पहली बार है कि जी एक मेजर जो कि पे बैंड 3 में नौकरी करता है और उसको पेंशन मिलती है पे बैंड 4 की। ये इसलिए हम आपके अगेंस्ट हैं क्योंकि आप अपनी बातें मनवाते हो, हमारी बात नहीं मनवाते सरकार से, इसलिए हम, इसलिए रिफ्ट है। अब बात आ जाती है सेवंथ पे कमीशन की। सेवंथ पे कमीशन में इन्होंने क्या किया कि डिसेबिलिटी एलिमेंट जो मैंने अभी वो दिखाया था वो ग्रेड सिस्टम करा, उन्होंने कह दिया कि इतनी रहेगी 27 या 17 या 12 या, ये जगह सरकार के पास, और साथ में इनका राशन काटा क्योंकि राशन के अंदर धांधली करते हैं, ये हमें छोटा, अ, वो मिला है, इनकी बहुत कुछ करते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि मैं गलत नहीं बोलूंगा, उसमें बड़ी धांधली चलती है। तो इनसे कह दिया कि आपको राशन के, अ, 100 रुपया मिलेगा जैसे JCOs एंड OR को मिलता है, ठीक है। तो उसके उन दोनों चीजों को इन्होंने जाकर मनवा लिया। अरे भाई तुमने ये क्यों नहीं बताया कि JCOs की आपने इस तरह से पे मैट्रिक्स लेवल कम कर दिया, वो नहीं लेके जाएंगे सब कुछ। वहां पर JCO OR की जो बात होगी उसको ठंडे बस्ते में डाल देंगे, अपनी बातें मनवा करके आ जाएंगे। और हमारी तुलना किससे करते हैं? इंडस्ट्रियल अनस्किल्ड लेबर से, और खुद की तुलना आईएएस से। अरे भैया आप जा करके ट्रेड इक्वलाइजेशन और रैंक इक्वलाइजेशन निकाल करके तो देखो, 87 का लेटर है, आपको पता लग जाएगा। और दूसरी बात, JCO OR और NCO, JCO NCO और OR के आज तक रिक्रूटमेंट रूल नहीं बने। आप सरकार से बोलो ना कि हमारे रिक्रूटमेंट रूल बनाओ, JCO OR के लिए लड़ो, लड़ते नहीं हो, इसलिए रिफ्ट है आपके साथ, हम इसलिए आपसे नाराज हैं, और कोई, और कोई रीजन नहीं है। आज तक आपको हमने सर पे चढ़ा करके रखा हुआ था, आपने हमारे लिए किया क्या, उसका जवाब दो। अब बात करते हैं एमएसपी की, ये मेरा फेवरेट टॉपिक है। अब बात आती है एमएसपी की। एमएसपी कहते हैं कि जी पे है और अफसर्स की पे ज्यादा होगी, JCO OR की कम होगी, ये मांग रहे हैं इक्वल, ये गलत है। अच्छा, सेवंथ पे, पे कमीशन क्या कहते हैं, पहले उसे पढ़ते हैं। Para 2.3.13 of 6 pay commission, the military service pay shall count uh, pay for all purposes except for commuting the annual increments. However, status of the defense forces officers would be determined by the grade pay. आपका स्टेटस आपकी ग्रेड पे निर्धारित करेगी, इसका इससे कुछ लेना देना नहीं एमएसपी से, ठीक है। अब आगे पढ़िए, दिया क्यों एमएसपी, दिया क्यों, मुद्दा ये आता है। Para 1.2.21 6 CPC, the specific problem faced by defense forces personnel, by example Army, Navy and Air Force, on account of rigorous of military life are hereby proposed to be compensated by additional element of pay termed as military service pay. कि जी सैन्य जीवन की कठिनाइयों के लिए हम एक स्पेशल पे दे रहे हैं जिसको कि हम एमएसपी का नाम देंगे।
अब सैन्य जीवन की कठिनाइयां क्या शरीर, एक शरीर से दूसरे शरीर पे अलग-अलग हो सकती हैं? अगर ठंडी में रखा जाएगा या लड़ाई के अंदर जाएंगे, गोली जैसी आपको लगेगी वैसे मेरे को लगेगी। गोली नहीं देखती भाई ये अफसर है, इसको मैं ज्यादा जोर से लगूंगी क्योंकि इसको 15,500 मिलिट्री सर्विस पे मिलती है, ये नर्स है उसको कम जोर से लगूंगी क्योंकि ये 10,800 ले रही है, और सिपाही को तो मैं बहुत धीरे से लगूंगी क्योंकि ये 5200 ले रहा है। ऐसा नहीं है। फ्रंट लाइन पे खड़ा कौन है? सिपाही, उसको 5200। और ठंडी के अंदर रात को ड्यूटी कौन कर रहा है? सिपाही, उसको 5200। आप जो है हीटर में सो रहे हो, एसी में सो रहे हो, आपको 15,500। अब आगे आते हैं, क्या कहते हैं, सिक्स पे कमीशन में पैरा 2.3.20 में एमएनएस के बारे में क्या बोला? Whereas, uh, whereas still uh, MNS are not a combat force. आपने क्यों नहीं लड़ा कि हमारे JCOs/OR combat force है, ये नॉन कंबट फोर्स है, आप इन JCOs/OR को जो सिपाही आगे ड्यूटी कर रहा है, जो कंबट का है, उसको एमएनएस से ज्यादा मिलिट्री सर्विस दे दो। आपने क्यों नहीं लड़ा? इसलिए हमारी रिफ्ट है आपके साथ। झूठ मत बोलो, सच बोलेंगे। Since the most rigorous life is of JCOs and OR who are combat and combat soldiers across all the three services and are the first one to face the bullet in battlefield, thus MSP should be should be uh, MSP not less than any other class who is getting the MSP. किसी भी आप किसको कितनी दे रहे हो, हमें कुछ लेने देना, हमें तो अपने से मतलब। हमारी एमएसपी किसी भी ऐसे बंदे से कम नहीं होनी चाहिए जो कि कंबट सोल्जर है। अफसर कंबट है, ठीक है, जो नॉन कंबट सोल्जर है एमएनएस, उससे भी हमें कम दे रहे हो। लड़ा आपने? नहीं लड़ा, क्यों बताओ? अब आगे बताता हूं, अब आगे फैक्ट पे आते हैं। फैक्ट ये देखिए, ये आरटीआई के अंदर इंफॉर्मेशन ली हुई है कि भाई year wise figures of deceased and injured soldiers at sought by above named applicant. 2011 में 1496 लोगों की डेथ हुई, अफसर्स 48, जेसीओ 158, ओआर 1290, इंजर 118, 7 अफसर, 8 जेसीओ, ओआर 103। ऐसे ही देख लो, ये डबल फिगर और ये फोर फिगर, यहीं से समझ आ जाए। यहां सिंगल डिजिट और यहां ट्रिपल डिजिट। आगे दिखाता हूं, ये देखिए, ये battle casualty in terrorist attack, suicide case, और साथ में battle, details of battle casualties in Siachen glacier, कि यहां अफसर 8, जेसीओ 19, ओआर्स एक सौ चौरासी, सुसाइड केस अफसर 29, जेसीओ अट्ठावन, ओआर्स ट्रिपल वन नाइन।
बैटल फैटल कैजुअलिटी डेढ़ सौ, एक सौ पैंतीस, चौदह सौ उनतीस, सत्रह सौ चौदह। आपको अगर मैं परसेंटेज वाइज दिखाऊं, लेट मी ओपन, अगर मेरी फाइल कहीं मिल जाए। एनीवे, सो अब यहां से आपको पता लग रहा है कि भी जो रिगरस मिलिट्री लाइफ है, ये फिगर्स बता रही है, ये मेरी नहीं फिगर, ये सारी की सारी फिगर्स आरटीआई में ली हुई है, सरकार ने दी है, ये भी आरटीआई में ली हुई है, सरकार द्वारा दी गई है, ठीक है ना। और ये रहा एमएसपी का टेबल, आप देख लें भाई। रिगरस मिलिट्री लाइफ जो है सबसे ज्यादा अगर कोई सह रहा है, सैन्य जीवन की कठिनाइयां, हिंदी में बता दूं कि बहुत सारे फौजी हैं जो कि इंग्लिश नहीं समझ पाएंगे, सैन्य जीवन की कठिनाइयां जितनी ओआरस को है उतनी किसी को हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो पहला आदमी है जो कि सबसे आगे बुलेट के आगे खड़ा होता है। और उसको सैन्य जीवन की कठिनाइयों के एवज में जो भत्ता दिया जाता है, जो तनख्वाह दी जाती है, वो सबसे कम। हमारी रिफ्ट इसके ऊपर है। आप लड़िए हमारे लिए, हम क्यों आपके साथ रिफ्ट रखेंगे, क्योंकि आप हमारी बात नहीं रखते सरकार के पास। सरकार के पास बात लेके जाते हैं लेकिन उसको प्रेस नहीं करते कि इसको मानो, अपनी बातें मनवा लेते हो। हमारी रिफ्ट इस बात के ऊपर है। जिस दिन आप JCOs/OR के लिए लड़ना शुरू करेंगे, जिस दिन आप JCOs/OR के भले की बात करेंगे, कोई भी आपको बुरा नहीं कहेगा। लेकिन आप ऐसा करते नहीं है। दुख ये है, दुख सबसे बड़ा ये है, आज के जो ऑफिसर्स हैं उनको सिर्फ और सिर्फ अपना पेट भरने से है और किसी से कुछ मतलब नहीं है। JCOs की पेंशन OROP 1, OROP 2 में क्यों नहीं बढ़ी, उसके पीछे एक ही दो तीन जो मेजर रीजन है वो ये है कि JCOs एंड OR की, NCOs की, नॉन कमीशन ऑफिसर्स की पेंशन पहले मैक्सिमम पे स्केल पे होती थी, जिसको कि लास्ट बेसिक पे ड्रॉन पे ले आया, और आप लोगों की पहले भी लास्ट बेसिक पे ड्रॉन थी और सिक्स्थ पे कमीशन में भी लास्ट बेसिक पे ड्रॉन थी, इसलिए आपकी कंटिन्यूस पेंशन बढ़ती जा रही है, उनकी नहीं बढ़ रही। दूसरी चीज, आप लोगों को जो ऑफिसर्स हैं, आप लोगों को टाइम बार प्रमोशन है, जो सिलेक्शन ग्रेड के हैं वो भी टाइम बार है, एक टाइम के बाद उनको बहुत जल्दी प्रमोशन मिलती है, और जबकि JCOs/OR के लिए टाइम बार प्रमोशन नहीं है। हमारी प्रमोशन एक तो एग्जाम पास करने पे होती है, जो क्वालिफाई करेगा उसी को मिलेगी, दूसरी अगर वैकेंसी होगी तो मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी। आपने कभी लड़ा सरकार के साथ कि इनको भी टाइम बार प्रमोशन दो? आपको हो गया एमएसपी मिलती है, अरे भाई जो एमएससीपी मिलती है, एमएससीपी कैसे मिलती है? आठ सोलह चौबीस, सिपाही सत्रह साल में डिस्चार्ज आ जाता है, उसको नौकरी से निकाल लेते हो कि भैया इसलिए टू फाइटिंग फिट फौज रखनी है, तो तीसरी एमएसपी तो मिली नहीं उसे। आपने सरकार से लड़ा कि हमारे जवानों को आप सत्रह साल से पहले तीनों की तीनों जो है वो एमएससीपी दो, आपने लड़ा? नहीं लड़ा, इसलिए रिफ्ट है, क्योंकि आप हमारे लिए लड़ते नहीं हो, आप सिर्फ और सिर्फ अपने पे एंड अलाउंसेज और पेंशन बेनिफिट्स के लिए सरकार के आगे लड़ते हो, अपनी बातें मनवाते हो, हमारी बातों को नहीं मनवाते, इसलिए रिफ्ट है। आपसे कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है, लेकिन आपकी करतूतों के कारण रिफ्ट है। आपके काम ऐसे हैं जिसने ये रिफ्ट पैदा कर दी, हमने नहीं करी, आपने करी। गलतियां आपकी है, आपको आप, पंजाबी में एक कहावत है, अपने मंजे थले जरा सोटा मार के देख लो, मतलब ये कि जरा पहले अपनी चारपाई के नीचे सफाई कर लो भैया, वहां गंदगी कितनी है, बाद में दूसरे के ऊपर एलिगेशन लगाओ। बात करते हैं रिफ्ट। और ए, एक एक आता है वो आकर के बोलता है कि ये JCOs/OR का जो आंदोलन है इसे कुचल डालो, दूसरा आकर के अलग ही भाषा बोलता है। सो दिस इज रॉन्ग. आप लोगों ने रिफ्ट पैदा करी है, समझिए, कारण समझिए, पढ़े लिखे लोग हो या नहीं हो पता नहीं, ठीक है ना। I don't think these are the educated people, समझना पड़ेगा। रिफ्ट आप लोगों ने पैदा करी है, हमने नहीं करी। जाओ सरकार से जाकर के लड़ो और कहो कि हमें हमारी OROP 2 नहीं चाहिए जब तक कि आप JCOs/OR का भला नहीं करते, जब तक आप उनकी पेंशन नहीं बढ़ाते, हमें आपसे OROP नहीं चाहिए। जाओ कहो। कहते हो? नहीं कहते। अभी आगे दिखाऊं एक और, चलो छोटा सा ये लो। करीब एक अफसर की पेंशन बढ़ रही है दस हजार और इसको 52.26 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके एरियर्स निकल आएंगे। करीब करीब अस्सी हजार पेंशनर है अफसर्स। कितने रुपए चले गए? ये जीरो ही गिन लो, ये करीब करीब चार हजार एक सौ अस्सी करोड़। कितने परसेंट? अठारह परसेंट। कितने परसेंट को? तीन परसेंट को, ठीक है। और जेसीओ करीब करीब चौबीस लाख है और उनको अठारह लाख, उनके परसेंट। अब अगर बात करें कि JCOs की कितनी, JCOs ओवर इन सब की ऑन एन एवरेज, किसी की दो हजार बढ़ी, किसी की पंद्रह सौ बढ़ी, किसी की अठारह सौ बढ़ी, जिसकी भी जितनी भी बढ़ी, अगर उसकी कैलकुलेशन करोगे तो कितने बढ़े, ठीक है ना, वो करीब करीब पंद्रह सौ रुपया ऑन एन एवरेज।
और आपके दस हजार, ठीक है, ये पंद्रह सौ से कैलकुलेशन है, दस हजार से कैलकुलेशन है, और इन दोनों को जोड़ लोगे तो करीब करीब तेईस हजार करोड़ बनता है, जो कि अपना सरकार ने कहा है कि इतना खर्चा आएगा। उसमें से मैक्सिमम पोर्शन तो आप ले गए, अस्सी हजार बंदे चार हजार करोड़ ले गए, मोर देन फोर थाउजेंड करोड़। शर्म नहीं आती? फिर कहते हैं रिफ्ट, और फिर आप जस्टिफाई कर रहे हो। जस्ट सबसे बड़ा रोना तो यह है कि आप अपनी कमियों को जस्टिफाई कर रहे हो कि सरकार ने इनको पेंशन कम फिक्स करी है तो वो सही है। अपनी डिसेबिलिटी पेंशन के लिए तुमने लड़ लिया, अपने लेफ्टिनेंट कर्नल को और कर्नल को और ब्रिगेडियर को पेमेंट फोर में ले जाने के लिए लड़ लिया, अपने मेजर को नौकरी करेगा पेमेंट पेमेंट थ्री में और पेंशन लेगा पेमेंट फोर में। दुनिया का एक ही हिंदुस्तान के अंदर हो रहा और किसी कंट्री में ऐसा नहीं होता। राशन अपना मनवा लिया, सारी चीजें मनवा ली, JCOs के लिए कुछ नहीं। फिर कहते हो रिफ्ट। ये आप लोगों ने पैदा करी है, आप लोग सुधरिए, आप लोगों को सुधरने की जरूरत है, हमें नहीं। Thank you, thank you so much. Jai Hind, जय भारत।